नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ CHETAN पाठक और आप देख रहे हैं NMF News का खास कार्यक्रम ग्लोबल चश्मा। मेरे साथ मौजूद हैं, आज स्टूडियो में ही हैं, शिक्षाविद, लेखक और विदेश मामलों के जानकार निपुण जी मेरे साथ हैं और चर्चा है पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ को लेकर। नवाज शरीफ इन दिनों भारत से दोस्ती को लेकर बहुत ज्यादा गिड़गिड़ा रहे हैं। जी हां, आप लंदन में हैं, उनकी बेटी भी वहां पर जो कि मुख्यमंत्री हैं पंजाब प्रांत की, मरियम नवाज, वो भी मौजूद थी और एक बार फिर उन्होंने कह दिया है कि भैया भारत से संबंध हमें अच्छे करने हैं, अच्छे करने पड़ेंगे, ये भी उनका कहना है। और अब तो ये कह दिया है कि जो आईसीसी चैंपियनशिप वहां पर होने जा रही है पाकिस्तान में, वहां पर भारतीय टीम खेलने आए। हालांकि आपको पता है, हम भी बताते रहे कि भारतीय टीम ने वहां पर जाने से साफ मना कर दिया है और यह कह दिया है कि भारतीय टीम वहां नहीं जाएगी सुरक्षा कारणों की वजह से। और इस बात को सरकार ने भी कह दिया है, बीसीसीआई ने भी कह दिया है, आईसीसी को साफ कर दिया है। पाकिस्तान के लिए मुश्किलों का दौर है, लेकिन जिस तरीके से जब वहां पर आ, समिट होती है तब भी पाकिस्तान की तरफ से कहा गया था, नवाज शरीफ ने कहा था कि भैया मोदी क्यों नहीं आए, विदेश मंत्री एस जयशंकर आए, चलिए फिर एस जयशंकर आए, कोई बात नहीं, आ, लेकिन हमें पिछले पिचहत्तर साल जो हमारे खराब हो गए उनको भूल के अगले पिचहत्तर सालों के बारे में सोचना चाहिए। अब पाकिस्तान की तरफ से बार बार यह कहना कि हमें संबंध अच्छे करने हैं, लेकिन भारत ये कह चुका है कि आतंकवाद, व्यापार, आतंकवाद और बातचीत साथ नहीं हो सकती। निपुण जी, क्या चाहता है पाकिस्तान? क्योंकि नवाज शरीफ अगर इतना कुछ कह रहे हैं तो सरकार को क्यों नहीं समझाते हैं?
देखिए, आप पाकिस्तान को अगर आप देखेंगे ना तो पाकिस्तान किस प्रकार के सुर अभी नहीं, पहले भी कई बार रहे। चाहे हम लोग अयूब खान की बात करें, जियाउल हक की बात करें, परवेज़ मुशर्रफ की बात करें, उससे पहले भी और नेताओं की हम बात करेंगे तो हमने मैंने कहा आपको आपको जो आ, सेना से आए हुए लोग थे, जो कूप करके आए थे, जो जनरल्स हुआ करते थे, उनके स्टेटमेंट इस तरह के थे। पॉलिटिकल पार्टीज़ की वहाँ पर जो लीडर रहे उनके स्टेटमेंट भी ऐसे रहे। नवाज शरीफ के साथ तो शुरुआत की थी हमारे अटल बिहारी वाजपेयी बस तक लेकर गए थे कि भैया भारत पाकिस्तान बाय बाय, हमने पूरा माहौल बनाया था, बदले मिला क्या कारगिल।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमने जब जब कोशिश की इस प्रकार के हमने धोखे खाए। पाकिस्तान के साथ बड़ी इंटरेस्टिंग बात क्या होती है CHETAN जी, जब भी पाकिस्तान अपने आपको वीक समझता है, कमजोर समझता है, तो वो इस तरह की डिप्लोमेसी को बेस बनाता है ताकि वर्ल्ड को दिखाए कि मैं तो संबंध बेटर करना चाहता हूँ।
हम्म।
तो मैं इसमें ये देखूंगा कि नवाज शरीफ कोई बहुत ही गुड फेथ में या एक बेटर के ना एक अंदर के इंट्यूशन से अच्छी फीलिंग में बात कर रहे होंगे, नहीं, यहाँ पे कहीं ना कहीं उनकी डिप्लोमेसी है कि वर्ल्ड से जिससे हमको फंड का जो क्राइसिस है हमको ज़्यादा से ज़्यादा मिले।
हम्म।
वो ये दिखाना चाहते हैं कि हमारी इमेज ऐसी बनाई गई है जबकि हम शांति प्रिय, हम बहुत अच्छे हैं। उस तरह का एक मुझे इंस्टीट्यूशन आती है नवाज शरीफ की बातों को देखकर, इमरान खान की बातों को देखकर, या इन सब लीडर्स की बात को देखकर, क्योंकि जब जब हमने फेथ किया तब तब ये हुए। दूसरा, निश्चित रूप से आज बहुत कमज़ोर देश है, हमारे मुकाबले कहीं से कहीं भी नहीं टिकता है। तो अब अगर जब हम कमज़ोर थे, अब देखिए 1965 में हम पे जो पाकिस्तान ने अटैक किया, वो इसलिए अटैक किया था कि 62 में चीन हमारी पिटाई कर चुका था, हमारे यहाँ पर अकाल आ चुका था 64 में जब शास्त्री जी बने, कमज़ोर समझा हमको तो 65 में हम पर अटैक किया।
हम्म हम्म
आज वो अपने आपको कमज़ोर समझ रहा है, सोचा कि भारत कल पीओके हमसे ना ले ले, तो वो उस तरह की बातें कर रहे हैं। मैं एक तो बात ये कहूँगा, एक तो मेरा नजरिया ये है। दूसरा मैं कहूँगा कि भारत का मैसेज बिल्कुल क्लियर है, टेरर के साथ टॉक नहीं होगी। अगर कोई कंट्री टेरर को लेकर चलता है और टेररिज्म को फैलाता है, आज भी आप देखिए लोकसभा के चुनाव होने तो उससे पहले से आपको शुरू हुआ, कश्मीर के अंदर आज भी टेररिस्ट एक्टिविटीज हो रही हैं। और मैं कतई मानने को तैयार नहीं हूं कि कश्मीरी में जो अलगाववादी लोग हैं वो खुद ही 47, 56 वेपन का जुगाड़ कर लेते हैं। कहां से उनका वेपन आ रहा है?
हम्म।
या तो चाइना देगा या पाकिस्तान देगा, लेकिन पाकिस्तान का देना ज्यादा इजी है। चीन का
और अब तो एम फोर कार्बाइन जैसे खतरनाक हथियार भी हैं।
मैं कह रहा हूँ बहुत, हाँ मैंने फोर्टी सेवन फिफ्टी सिक्स में बहुत छोटी बात बोली। हैंड ग्रेनेड कैसे बना लेगा कोई भी? हैंड ग्रेनेड आपका वो तो बना लेंगे, जो एक मूवी थी मनोज वाजपेयी वाली, जो गैंग ऑफ वासेपुर टाइप की कोई मूवी थी, उसे वो फेंकते हैं सुतली और ऐसे, लेकिन तो हैंड ग्रेनेड लेके घूम रहे हैं, बुलेट प्रूफ जैकेट्स उनके पास में है, तमाम तरह की सुविधाएं, ये कैसे आ जाएगा?
हम्म हम्म हम्म
मैं नहीं मानता कि एक अलगाववादी भारत के अंदर इकट्ठा कर लेगा, बाहर से ही आएगा, या तो चीन देगा या पाकिस्तान देगा, लेकिन चीन नहीं देगा। चीन क्यों नहीं देगा? चीन अपने आप को एक रेस्पॉन्सिबल कंट्री के रूप में शो करता है।
हम्म।
अगर चीन टेररिस्ट एक्टिविटीज में ओपनली शामिल होगा तो जो यूरोप में उसका मकसद है वो खत्म हो जाएंगे, क्योंकि यूरोप के जितने देश हैं वो टेररिस्ट एक्टिविटी का नाम सुनते ही अपने आप को पीछे कर लेते हैं।
हम्म।
तो यहाँ पाकिस्तान ही करेगा। तो पाकिस्तान जब टेररिज्म को फैलाता रहेगा, और देखिए जैसे तीन बिलियन डॉलर अमेरिका वो आईएमएफ ने दिए पाकिस्तान को, तभी से टेररिस्ट एक्टिविटीज एकदम स्टार्ट हो गई। आप इंटरेस्ट देखिएगा, तीन बिलियन इधर आपका पाकिस्तान के अकाउंट में जमा होता है, और अकाउंट में जमा होने के बाद ही कुछ ही दिनों के अंदर ही टेररिस्ट एक्टिविटीज कश्मीर में शुरू हो जाती है। मीन डेट क्या मतलब है इस बात का? इस बात का सिंपल सा मतलब यही है कि आप टेररिस्ट एक्टिविटीज को उसी फंड से आप क्या कर रहे हो, यूज कर रहे हो, लेकिन दुनिया के सामने तस्वीर क्या दिखा रहे हो, ये नहीं।
एक्टिव कर रहे हो। हम्म
तो भारत का मैसेज साफ है कि टेरर के साथ टोकनी होगी। जयशंकर जी ने कहा भी था कि जैसी क्रिया पाकिस्तान की ओर से होगी वैसी ही हमारी ओर से प्रतिक्रिया होगी। आप करो, प्रयास करो, हमने इतने साल तक प्रयास किया, आप दो चार दस पंद्रह साल प्रयास करो, फिर देखेंगे।
हम्म लेकिन नवाज शरीफ का जो बार बार ये स्टेटमेंट आ रहा है, आ, जो वहां पर समिट होती है और जो शिखर सम्मेलन वहां पर होता है, उसके बाद उस, उसके बाद भी उस दौरान भी ये बयान सामने आना। अब नवाज शरीफ बार बार इस बात को कह रहे हैं, एक तो व्यापार जब बंद होता है भारत और पाकिस्तान के बीच तब उनको बहुत दिक्कतें हुई, टमाटर की किल्लत हो गई थी वहां पर, तब इतनी दिक्कत हो गई। तो अगर मैं ये, मेरा ये सीधा सवाल है कि वहां की हुकूमत को आप क्यों नहीं समझाते हैं, अगर अगर आपके अंडर सारी चीजें हैं तो आप वहां पर क्यों नहीं समझाते हैं कि पाकिस्तान आ, को यह समझना चाहिए कि भारत के साथ रिश्ते अब तो सुधार लीजिए। दूसरी बात यह कि आप, क्योंकि इमरान खान इस बात को कहते हैं कि सत्ता का, सत्ता में सीधा जो दखल है वो सेना का रहता है, और वो क्या कहते हैं ये हम जानते भी हैं, लेकिन जब तक सेना का दखल रहेगा तब तक पाकिस्तान में किसी की चलेगी नहीं। आप असीम मुनीर नहीं चाहते या फिर कोई भी जो सेना का अध्यक्ष है वो नहीं चाहता है कि भारत रिश्ते जो है अच्छे हों, क्योंकि उनको तो आईएसआईएस से क्या करवाना है उनको पता है।
नहीं देखिए, पाकिस्तान की आर्मी हो या पाकिस्तान की पॉलिटिकल पॉलिटिकल लीडरशिप हो या फिर हम बात करें पाकिस्तान के रेडिकल ग्रुप्स की हम बात करें, आज की डेट में हर कोई चाहता है कि भारत से रिश्ते अच्छे हो जाएं। और मैंने कहा ये गुड फेथ में नहीं कि कोई अच्छी फीलिंग उनके अंदर आ रही है कि बहुत गलती, वी आर सॉरी यार हम अलग हो गए थे, अब माफ़ करो साथ मिल के रहते हैं, ये वाली फीलिंग नहीं है। फीलिंग ये है कि पाकिस्तान जानता है कि we are the weak now, और इस समय क्या तो डिप्लोमेसी कहा जाता है इसको, कहते हैं ना कि जो कमजोर लोग होते हैं, जब देखिए बहुत कमजोर हैं तो वो दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे, उस तरह की एक स्ट्रेटजी का आप इसको देखिए। भारत सरकार इस बात को समझ रही है कि आप पर हम फेथ कर नहीं सकते। भाई आप एक तरफ तो क्या कर रहे हो, मुझे बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात याद आ गई, बात याद आ गई, जियाउल हक जिस समय थे और हमारे ज्ञानी जैल सिंह जिस समय प्रेसिडेंट हुआ करते थे, तो जियाउल हक ने कहा ज्ञानी जैल सिंह जी को कि प्रेसिडेंट साहब, प्रेसिडेंट साहब हम भारत से अच्छे संबंध करना चाहते हैं।
हम्म हम्म
तो उन्होंने एक बात कही, मुझे पंजाबी भाषा में बोला उन्होंने कि ज्ञानी जैल सिंह जी ने कि ये नहीं हो सकता कि बहू घूंघट भी काटे और आंख भी मारे।
हम्म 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 हम्म
मतलब अपनी भाषा में उन्होंने बोला कि बहू घूंघट भी काटे और वो आंख भी मारे। मतलब एक तो, तो तुम कह रहे हो कि हम दोस्ती करना चाहते हो, ऊपर से तुम टेररिज्म को बढ़ावा दे रहे हो, हमारे अगेंस्ट सब बात बोल रहे हो, पॉसिबल कैसे है? आप बताइए कैसे पॉसिबल है? भाई आप टेररिज्म को बिल्कुल शून्य कर दीजिए तब बात कुछ बात हो, आप कर दीजिए, आप पीओके खाली कर दीजिए, सॉरी बोल दीजिए, हो जाएगी शुरुआत।
हम्म हम्म
अच्छा चलिए पीओके बात छोड़िए, हम तो ये कह रहे हैं कि सारे मुस्लिम बात हो जाएगी। देखिए आप इंटरेस्टिंग बात देखिए, हमने बांग्लादेश के साथ में अपनी जमीन देकर भी समझौता किया, यहां तक कि समुद्री क्षेत्र भी हमने अपना ज्यादा अधिक उसको दिया, समझौता किया।
हम्म
अगर आप प्यार से, एक आपने लाइन सुनी होगी, प्यार ये कोई कहने की बात नहीं, ठीक है, उसमें अग्रेशन आ जाता है कि दूध मांगोगे तो खीर देंगे, लेकिन अगर कश्मीर मांगोगे तो हम क्या करेंगे, लाहौर छीन लेंगे। तो ये जो अग्रेशन आया ऐसे नहीं आया, जब हम बांग्लादेश को देने को तैयार हैं तो शायद पाकिस्तान के साथ उस प्रकार की बात बन सकती थी, लेकिन तुमने जो बदतमीजी की, इससे एक अग्रेशन पैदा किया पूरी भारत के कम्युनिटी में। अब पॉसिबल कैसे बातचीत करना? तो सिंपल सी बात है, talk with terror is not possible.
हम्म
ये एक इंडियन गवर्नमेंट का एस्टेब्लिश, या मान लीजिए आपका स्ट्रेटजी है, या उनका एक सीधा सीधा सिंपल सिंपल सा एक सिद्धांत है। सिंपल, हम जीरो टॉलरेंस पॉलिसी की बात कर रहे हैं और आतंकवाद को तो एक्सेप्ट करेंगे नहीं करेंगे, बल्कि आतंकवाद के जो सपोर्टर्स हैं उनको भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा।
नहीं किया जाएगा।
That is a simple stick policy.
और यही बात अब नवाज शरीफ को समझनी होगी, जो बार बार भारत के साथ संबंध अच्छे करने के लिए गिड़गिड़ा रहे हैं, चाहे वो लंदन के मंच से कह रहे हों, पाकिस्तान के मंच से कह रहे हों, कहीं से भी कह रहे हों, उनको ये बात अपने दिमाग में भर लेनी चाहिए, दिमाग में डाल लेनी चाहिए कि जो भी, अगर वो ये सच में इस बात को चाहते हैं तो उन्हें उन सभी चीजों पर लगाम लगाने की कोशिश करनी होगी जो भारत के खिलाफ हो रही है या भारत के खिलाफ वहां पर जो भी चीजें चल रही हैं। अगर आप सच में चाहते हैं तो ये बात, एक हमारी तरफ से भी ये जवाब होगा कि आपको ये सब बंद करना ही होगा, तभी बात हो सकती है। इस बात को भारत की सरकार बार-बार कह चुकी है, क्योंकि जब भी हमने हाथ बढ़ाने की कोशिश की, और अटल बिहारी वाजपेयी का जिक्र किया, अभी प्रधानमंत्री जब नरेंद्र मोदी गए थे तब भी आपसे अच्छे अच्छे रिश्ते के लिए गए थे, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उरी अटैक हुआ।
उरी अटैक, उरी अटैक।
आपने ये जख्म दिया है बार बार, तो ये धोखा है जो पीठ के पीछे से किया जाता है पाकिस्तान की तरफ से। लेकिन अब और सहेगा नहीं भारत, ये बात साफ कर चुकी है भारतीय सरकार। लेकिन अब ये उम्मीद है नवाज शरीफ को भी एक सबक और एक जवाब जरूर मिल गया होगा जो बार बार वो गिड़गिड़ाते रहते हैं संबंध अच्छे करने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद निपुण जी इस चर्चा में जुड़ने के लिए आपका हमारे साथ, और उम्मीद है हमारे दर्शकों को ये चर्चा पसंद आई होगी। जो भी कुछ आप कहना चाहते हैं वो आप इस चर्चा पर जरूर बताएं। कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है और देखते रहें NMF News. नमस्कार।